हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, quick news प्रोग्राम में आपका स्वागत है। टॉपिक है शैवालों के अध्ययन की माइक्रोफ्लूडिक तकनीक। हाल ही में Exeter विश्वविद्यालय में एक नई तकनीक विकसित की गई है। इस तकनीक से सूक्ष्म शैवाल के संचलन पैटर्न को पहले से कहीं अधिक विस्तार से मैप किया जा सकता है। इस तकनीक का नाम माइक्रोफ्लूडिक तकनीक रखा गया है। इससे यह समझने में मदद मिलेगी कि सूक्ष्म शैवाल अपने जलवायु परिवर्तन और अन्य चुनौतियों के अनुकूल होने की क्षमता और तैराकी पैटर्न को कैसे नियंत्रित करते हैं। सूक्ष्म शैवाल समुद्र के पारिस्थितिकी तंत्र में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ये जलीय खाद्य श्रृंखला का आधार होते हैं। ये दुनिया के अधिकांश कार्बन को सोख कर कार्बन सिंक का काम करते हैं। ये शैवाल प्रकाश संश्लेषण को अधिकतम करने के लिए प्रकाश या पोषक तत्वों के स्रोतों का पता लगाने के लिए समुद्र में संचरण करते हैं। इसलिए महासागरों का स्वास्थ्य इन शैवाल समुदायों पर काफी हद तक निर्भर करता है। यह नई माइक्रोफ्लूइड तकनीक वैज्ञानिकों को पहली बार माइक्रो ड्रॉपलेट्स के अंदर तैरने वाले एकल सूक्ष्म शैवाल को ट्रैप और इमेज करने की अनुमति देगी। इस नई तकनीक से यह पता लगाया जा सकता है कि कैसे सूक्ष्म शैवाल अपने सूक्ष्म वातावरण का पता लगाते हैं, खास तौर पर कैसे सूक्ष्म शैवाल एक दूसरे से भिन्न होते हैं और प्रकाश या कुछ खास रसायनों की उपस्थिति में उनके हैबिटेट में कैसे बदलाव आता है। यह तकनीक हानिकारक algal blooms को समझने और रोकने के लिए और अल्गल जैव ईंधन के विकास के लिए असीम संभावनाओं के दरवाजे खोलती है। वैज्ञानिकों में इस बात की चिंता बढ़ रही है कि समुद्र की संरचना में परिवर्तन जैसे कि बढ़ते अम्लीकरण से शैवाल के फैलाव और सामुदायिक संरचना में बाधा आ सकती है।